Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो मेरा वीडियो है वो आधारित है Bihar Police 2023 की जो परीक्षा होने वाली है जीडी के लिए, तो इसके लिए Bihar police practice set one. तो इस सेट में हम लोग जानेंगे 100 महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जिसमें आपका जनरल स्टडी है, सामान्य अध्ययन है, सामान्य विज्ञान है, हिंदी है और इंग्लिश है। मतलब जो सिलेबस है Bihar Police की उसके अकॉर्डिंग यह सेट तैयार किया गया है। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, खासकर वे विद्यार्थी जो Bihar Police जीडी की परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए तो मस्ट इम्पॉर्टेंट वीडियो है। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं पहला प्रश्न। प्रश्न है कि तरंग दैर्घ्य को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है। ऑप्शन ए मीटर में, ऑप्शन बी हर्ट्ज में, ऑप्शन सी मीटर प्रति सेकंड में और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या जो एक है, तरंग दैर्घ्य को सामान्यतः व्यक्त किया जाता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हर्ट्ज में। प्रश्न संख्या दो है कि वाहनों के साइड मिरर के रूप में किसका उपयोग होता है। वाहनों में जो साइड मिरर लगे होते हैं उसमें किसका उपयोग होता है। ऑप्शन से ए अवतल दर्पण का, ऑप्शन बी उत्तल दर्पण का, ऑप्शन सी अवतल दर्पण का और ऑप्शन डी उत्तल लेंस का। तो जो प्रश्न संख्या दो है, वाहनों के साइड मिरर के रूप में किसका उपयोग होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उत्तल दर्पण का। प्रश्न संख्या तीन है, विश्व कप क्रिकेट 2023 का चैंपियन कौन है। विश्व कप क्रिकेट जो 2023 में भारत में खेला गया, इसका चैंपियन कौन बना है। ऑप्शन से A Pakistan, option B Sri Lanka, option C Australia और ऑप्शन डी भारत। तो प्रश्न संख्या तीन, विश्व कप क्रिकेट 2023 का जो चैंपियन है वो ऑस्ट्रेलिया है, जिसने फाइनल में भारत को हराकर वर्ल्ड कप ओडीआई जो ओडीआई में क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 जो खेला गया उसका चैंपियन ऑस्ट्रेलिया बना है। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार है, विश्व कप क्रिकेट 2023 में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन है। ऑप्शन से A Rohit Sharma, option B Virat Kohli, option C Aiden Markram और ऑप्शन डी बाबर आजम।
तो प्रश्न संख्या जो चार है, विश्व कप क्रिकेट 2023 में सबसे अधिक रन बनाने वाले जो बल्लेबाज हैं वो है विराट कोहली, जिन्होंने पिछले रिकॉर्ड सचिन तेंदुलकर के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है कि एक विश्व कप के संस्करण में सबसे अधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज विराट कोहली बन गए हैं। प्रश्न संख्या पाँच है, तुलसीदास का मूल नाम क्या था? तुलसीदास का मूल नाम क्या था? ऑप्शन है ए बम भोला, ऑप्शन बी राम बोला, ऑप्शन सी हरि बोला और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या जो पाँच है, तुलसीदास का मूल नाम क्या था? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, राम बोला तुलसीदास का मूल नाम ओरिजिनल नाम था। प्रश्न संख्या छः है, सौरमंडल की खोज किसने की? सौरमंडल की खोज किसने की? ऑप्शन है ए कॉपरनिकस ने, ऑप्शन बी गैलीलियो ने, ऑप्शन सी न्यूटन ने और ऑप्शन डी केपलर ने। तो प्रश्न संख्या छः, सौरमंडल की खोज किसने की? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए कॉपरनिकस ने। प्रश्न संख्या सात है, नीला ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? नीला ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? ऑप्शन ए पृथ्वी को, ऑप्शन बी बुध को, ऑप्शन सी बृहस्पति को और ऑप्शन डी शुक्र को। तो जो प्रश्न संख्या सात है, नीला ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए हो जाएगा पृथ्वी, अर्थात हमारे ग्रह पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। प्रश्न संख्या आठ है, हमारे सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? हमारे सौरमंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी आठ और ऑप्शन डी नौ। तो प्रश्न संख्या आठ, हमारे सौरमंडल में ग्रहों की जो संख्या है, नंबर ऑफ प्लैनेट्स जो है वो एट है। Option C is right answer. हमारे सौरमंडल में ग्रहों की संख्या आठ है, जिसमें बुध, शुक्र, पृथ्वी, शनि, मंगल, बृहस्पति, अरुण और वरुण है। प्रश्न संख्या नौ है, निम्न में कौन एक प्रथम संक्रमण श्रेणी का तत्व नहीं है? निम्न में कौन एक प्रथम संक्रमण श्रेणी का तत्व नहीं है? ऑप्शन ए लोहा, option B chromium, option C magnesium और ऑप्शन डी निकेल।
तो जो प्रश्न संख्या नौ है, निम्न में कौन एक प्रथम संक्रमण श्रेणी का तत्व नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी मैग्नीशियम। मैग्नीशियम नहीं प्रथम संक्रमण श्रेणी का तत्व है। प्रश्न संख्या दस है, अमलगम का आवश्यक अवयव है। अमलगम जो बनता है उसका आवश्यक अवयव कौन होता है? ऑप्शन ए लोहा, ऑप्शन बी कांच, ऑप्शन सी मरकरी और ऑप्शन डी क्रोमियम। तो जो प्रश्न संख्या दस है, अमलगम का आवश्यक अवयव है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी एच जी यानी मरकरी। प्रश्न संख्या ग्यारह है कि जूता किस प्रकार का शब्द है? जूता किस प्रकार का शब्द है? ऑप्शन से ए तत्सम, ऑप्शन बी है तद्भव, ऑप्शन सी है देशज और ऑप्शन डी है विदेशज। तो प्रश्न संख्या ग्यारह, जूता किस प्रकार का शब्द है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी देशज है। प्रश्न संख्या बारह है कि सद्भावना समास का उदाहरण है। सद्भावना समास का उदाहरण है। ऑप्शन से ए अव्ययी भाव समास का, ऑप्शन बी है द्विगु समास का, ऑप्शन सी है तत्पुरुष समास का और ऑप्शन डी है कर्मधारय समास का। तो जो प्रश्न संख्या बारह है, सद्भावना समास का उदाहरण है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा कर्मधारय समास का। प्रश्न संख्या तेरह है, कान भरना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? ऑप्शन से ए चुगली करना, ऑप्शन बी कान की सफाई करना, ऑप्शन सी आकाश टूटना और ऑप्शन डी कान कटना। तो प्रश्न संख्या तेरह, कान भरना मुहावरे का जो सही अर्थ है वो हो जाएगा ऑप्शन ए चुगली करना। प्रश्न संख्या चौदह है, निम्नलिखित में कौन असुर का पर्यायवाची नहीं है? ऑप्शन है ए चर, ऑप्शन बी निशाचर, ऑप्शन सी राक्षस और ऑप्शन डी दैत्य। तो जो प्रश्न संख्या चौदह है, निम्नलिखित में कौन असुर का पर्यायवाची नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए चर। बाकी तीनों निशाचर, राक्षस और दैत्य असुर के पर्यायवाची शब्द हैं।
प्रश्न संख्या पंद्रह है, निम्नलिखित में कौन दंड का अर्थ नहीं है? निम्नलिखित में कौन दंड का अर्थ नहीं है? ऑप्शन ए सजा, ऑप्शन बी डंडा, ऑप्शन सी सात और ऑप्शन डी कानून। प्रश्न संख्या जो पंद्रह है, निम्नलिखित में कौन दंड का अर्थ नहीं है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सात। प्रश्न संख्या सोलह है, सस्ते का विपरीतार्थक क्या है? सस्ते का विपरीतार्थक क्या है? ऑप्शन ए खराब, ऑप्शन बी महंगा, ऑप्शन सी सुंदर और ऑप्शन डी अच्छा। तो प्रश्न संख्या सोलह, सस्ते का विपरीतार्थक क्या है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी महंगा। प्रश्न संख्या सत्रह है, नयन का संधि विच्छेद क्या है? नयन का संधि विच्छेद क्या है? ऑप्शन से ए निधन उड़, ऑप्शन बी नेधन अड़, ऑप्शन सी न्यूधन एन और ऑप्शन डी न्यूधन अयुन। तो प्रश्न संख्या सत्रह, नयन का संधि विच्छेद जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा नेधन अड़ नयन। प्रश्न संख्या अठारह है कि निम्नलिखित में किस वाक्य में संख्यावाचक विशेषण का प्रयोग हुआ है? निम्नलिखित में किस वाक्य में संख्यावाचक विशेषण का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन से ए <clears throat> मेरे पांचवें मित्र दिल्ली गए हैं, ऑप्शन बी मैं बहुत पानी पीता हूँ, ऑप्शन सी आकृतियाँ आकृतियाँ और ऑप्शन डी जैसी करनी वैसी भरनी। <clears throat> तो प्रश्न संख्या अठारह, इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा मेरे पांचवें मित्र दिल्ली गए हैं, संख्यावाचक विशेषण है। प्रश्न संख्या उन्नीस है, प्रश्न है कि लिंग के आधार पर कौन सा वाक्य सही है? लिंग के आधार पर कौन सा वाक्य सही है? ऑप्शन से ए गन्ने को अन्न नहीं होता, गधे को अन्न नहीं होता, ऑप्शन बी पताका चल रहा है, ऑप्शन सी झाड़ू पुरानी हो गई और ऑप्शन डी शराब नहीं चाहिए।
तो प्रश्न संख्या जो उन्नीस है इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, झाड़ू पुरानी हो गई है, सही वाक्य है। प्रश्न संख्या बीस है, निम्नलिखित में कौन समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है? निम्नलिखित में कौन समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है? ऑप्शन से ए वर्ग, ऑप्शन बी मेला, ऑप्शन सी झुंड और ऑप्शन डी बुढ़ा। तो प्रश्न संख्या जो बीस है, निम्नलिखित में कौन सा समूहवाचक संज्ञा का उदाहरण नहीं है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, बुढ़ा समूहवाचक संज्ञा नहीं है बल्कि यह भाववाचक संज्ञा है। प्रश्न संख्या इक्कीस है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की मुख्य कमजोरी किसकी कमी थी? ऑप्शन से ए बाह्य सहायता, ऑप्शन बी विद्रोही सैनिकों में अनुशासन, ऑप्शन सी आधुनिक अस्त्र शस्त्र और ऑप्शन डी विद्रोहियों में समन्वय एवं सामंजस्य। तो प्रश्न संख्या जो इक्कीस है, अठारह सौ सत्तावन में जो स्वतंत्रता संग्राम या विद्रोह हुआ था उसमें जो सबसे बड़ी कमी थी वो था विद्रोहियों में समन्वय और सामंजस्य की कमी। इसी कारण मतलब भारती भारत का जो मतलब भारत जो था इसमें पराजित हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा अर्थात इंग्लैंड द्वारा। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। प्रश्न संख्या बाईस है, सत्य एवं अहिंसा के आदर्शों के प्रयोग के लिए गांधी जी ने उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में क्या किया? ऑप्शन है ए वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हो गए, ऑप्शन बी अहमदाबाद के निकट उन्होंने साबर साबरमती आश्रम की स्थापना की, ऑप्शन सी उन्होंने गुजरात विद्यापीठ की स्थापना की और ऑप्शन डी उन्होंने अखिल भारतीय सत्याग्रह आरंभ किया। तो प्रश्न संख्या बाईस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, अहमदाबाद के निकट उन्होंने साबरमती आश्रम की स्थापना की। प्रश्न संख्या तेईस है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि राज तरंगी के लेखक कौन है? राज तरंगी के लेखक कौन है? ऑप्शन से है Jaydev, option B Vidyapati, option C Kalhana और ऑप्शन डी चंद चंद्र चंद्रबरदाई।
तो प्रश्न संख्या तेईस, राजतरंगी के लेखक कौन है? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, कल्हण है। प्रश्न संख्या चौबीस है, वंदे मातरम सबसे पहले किसमें प्रकाशित हुआ? वंदे मातरम सबसे पहले किसमें प्रकाशित हुआ? ऑप्शन से ए केसरी में, ऑप्शन बी गीतांजलि में, ऑप्शन सी हरिजन में और ऑप्शन डी आनंद मठ में। तो प्रश्न संख्या जो चौबीस है इसका सही जवाब हो जाएगा वंदे मातरम सबसे पहले आनंद मठ में प्रकाशित हुआ। प्रश्न संख्या पच्चीस है, उस विद्वान का नाम बताइए जो मोहम्मद गजनी के साथ भारत आया था। ऑप्शन से A Ibn Battuta, option B Al Biruni, option C Al Firdausi और ऑप्शन डी अल राजी। तो प्रश्न संख्या जो पच्चीस है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अल बरूनी। वह था, वह विद्वान था जो मोहम्मद गजनवी के, गजनी के साथ भारत आया था। प्रश्न संख्या छब्बीस है, निम्नलिखित में कौन सा भारतीय दर्शन का सबसे पुराना सिद्धांत है? ऑप्शन से ए सांख्य, ऑप्शन बी योग, ऑप्शन सी वैश्विक वैशेषिक और ऑप्शन डी कर्म मीमांसा। तो प्रश्न संख्या छब्बीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, सांख्य भारतीय दर्शन का सबसे पुराना सिद्धांत है। प्रश्न संख्या सत्ताईस है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार द्वारा गठित समिति के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन से A O'Dwyer, option B general Dyer, option C John Simon और ऑप्शन डी हंटर। तो प्रश्न संख्या जो सत्ताईस है, जालियांवाला बाग हत्याकांड जो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था, इसकी जांच के लिए सरकार द्वारा गठित समिति के जो अध्यक्ष थे वो हंटर थे। प्रश्न संख्या अट्ठाईस है, हिंदू मुस्लिम एकता को सही रूप से अधोलोक अधोलिखित कौन सा आंदोलन अभिव्यक्त करता है? ऑप्शन से ए स्वदेशी आंदोलन, ऑप्शन बी नागरिक अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन सी भारत छोड़ो आंदोलन और ऑप्शन डी खिलाफत आंदोलन।
तो प्रश्न संख्या जो अट्ठाईस है, हिंदू मुस्लिम एकता को सही रूप से व्याख्यात करने वाला जो आंदोलन है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, खिलाफत आंदोलन में हिंदू मुस्लिमों ने एक साथ मिलकर सरकार के मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियों का विरोध किया था और इसमें उन्होंने स्वदेशी अपनाने के लिए जोर दिया था सभी भारतीयों ने। <clears throat> प्रश्न संख्या उनतीस है, छत्रपति शिवाजी का स्वर्गवास कब हुआ? ऑप्शन से ए सोलह सौ अस्सी ईस्वी में, ऑप्शन बी सोलह सौ छाछठ ईस्वी में, ऑप्शन सी सोलह सौ सतासी ईस्वी में और ऑप्शन डी सोलह सौ नवासी ईस्वी में। तो प्रश्न संख्या जो उनतीस है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए छत्रपति शिवाजी का जो स्वर्गवास हुआ वो सोलह सौ अस्सी ईस्वी में हुआ। प्रश्न संख्या तीस है, हर्षवर्धन के शासनकाल में उत्तर भारत का कौन सा नगर महत्वपूर्ण था? ऑप्शन से A Ujjain, option B Hastinapur, option C Kannauj और ऑप्शन डी पाटलिपुत्र। तो प्रश्न संख्या तीस का जो सही जवाब हो जाएगा, हर्षवर्धन के शासनकाल में उत्तर भारत में जो नगर महत्वपूर्ण था वह था कन्नौज। प्रश्न संख्या इकतीस है, वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था? ऑप्शन से है Patna, option B Lucknow, option C Tamil Nadu और ऑप्शन डी मुंबई। तो प्रश्न संख्या जो इकतीस है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए पटना वहाबी आंदोलन का मुख्य केंद्र था। प्रश्न संख्या बत्तीस है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने किया? ऑप्शन से विवेकानंद ने, ऑप्शन बी राजा राम मोहन राय ने, ऑप्शन सी केशव चंद्र सेन ने और ऑप्शन डी रामकृष्ण परमहंस ने। तो प्रश्न संख्या जो बत्तीस है इसका सही जवाब हो जाएगा रामकृष्ण मिशन की स्थापना विवेकानंद ने की थी। प्रश्न संख्या तैंतीस है, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? ऑप्शन से ए बाल गंगाधर तिलक को, ऑप्शन बी बिपिन चंद्र पाल को, ऑप्शन सी फिरोज शाह मेहता को और ऑप्शन डी महादेव गोविंद रानाडे को।
तो प्रश्न संख्या तैंतीस, महाराष्ट्र का सुकरात जो कहा जाता है वो महादेव गोविंद रानाडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है। प्रश्न संख्या चौंतीस है, कुका आंदोलन को किसने संगठित किया? ऑप्शन से ए गुरु रामदास ने, ऑप्शन बी गुरु नानक देव ने, ऑप्शन सी गुरु राम सिंह ने और ऑप्शन डी गुरु गोविंद सिंह ने। तो प्रश्न संख्या चौंतीस, कुक्का आंदोलन को किसने संगठित किया? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी गुरु राम सिंह ने। प्रश्न संख्या पैंतीस है, उन्नीसवीं सदी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। ऑप्शन से A Ramakrishna Paramahansa, option B Swami Vivekananda, option C Bankim Chandra Chatterjee और ऑप्शन डी राजा राम मोहन राय। तो प्रश्न संख्या पैंतीस, उन्नीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदू के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि स्वामी विवेकानंद थे, अर्थात option B is right answer. प्रश्न संख्या छत्तीस है, वह स्थान जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है कहलाता है। ऑप्शन से ए प्रतिध्रुवस्थ स्थान, option B focus, option C भूकंप अधिकेंद्र और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या छत्तीस, वह स्थान जहाँ से भूकंप की उत्पत्ति होती है वो फोकस कहलाता है। प्रश्न संख्या सैंतीस है, अर्ध चंद्राकार मरुस्थलीय आकृति किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शन से A barchan, option B एरट, ऑप्शन सी गारी और ऑप्शन डी सीप। तो प्रश्न संख्या सैंतीस का जो सही जवाब हो जाएगा अर्धचक्राकार मरुस्थलीय आकृति वरखान नाम से जानी जाती है। प्रश्न संख्या अड़तीस है, धरातल के नीचे पिघली चट्टान कहलाती है। ऑप्शन से A lava, option B magma, option C phacolith और ऑप्शन डी लैकोलिथ। तो प्रश्न संख्या जो अड़तीस है, धरातल के नीचे पिघली चट्टान कहलाती है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी मैग्मा कहलाती है। प्रश्न संख्या उनतालीस है, कौन सा युग्म सुमेलित है? ऑप्शन से ए खार्तूम नील नदी, ऑप्शन बी स्टारडम टेम्स नदी, ऑप्शन सी पेरिस राइन नदी और ऑप्शन डी लंदन सीन नदी।
तो प्रश्न संख्या जो उनतालीस है, खार्तूम नील नदी, option A is right answer, मतलब खार्तूम जो शहर है वो नील नदी के किनारे स्थित है। बाकी जो ऑप्शन है वो गलत है। जो लंदन है शहर है वो टेम्स नदी के किनारे स्थित है। प्रश्न संख्या चालीस है, कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? ऑप्शन से ए जल, ऑप्शन बी सौर्य, ऑप्शन सी कोयला और ऑप्शन डी पवन। तो जो प्रश्न संख्या चालीस है, कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी कोयला। बाकी तीनों जो हैं जल, सौर और पवन, ये नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत हैं। प्रश्न संख्या इकतालीस है, कौन सा दर्रा श्रीनगर को लेह से जोड़ता है? कौन सा दर्रा श्रीनगर को लेह से जोड़ता है? ऑप्शन से ए जोजिला दर्रा, ऑप्शन बी बतिहाल दर्रा, ऑप्शन सी बुर्जिल दर्रा और ऑप्शन डी बोलन दर्रा। तो प्रश्न संख्या इकतालीस, कौन सा दर्रा श्रीनगर को लेह से जोड़ता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए जोजिला दर्रा। प्रश्न संख्या बयालीस है कि कौन सी नदी जिसका उद्गम स्थान भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? कौन सी नदी है जिसका उद्गम स्थान भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? ऑप्शन से A Godavari, option B Jhelum, option C Ghaghara और ऑप्शन डी गंडक। तो प्रश्न संख्या जो बयालीस है तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी झेलम हो जाएगा। ऐसी नदी है जिसका उद्गम स्थान भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है। प्रश्न संख्या तैंतालीस है, नल सरोवर पक्षी अभयारण्य कहाँ स्थित है? ऑप्शन से ए गुजरात में, ऑप्शन बी हिमाचल में, ऑप्शन सी मध्य प्रदेश में और ऑप्शन डी महाराष्ट्र प्रदेश में। तो प्रश्न संख्या जो तैंतालीस है, नल सरोवर पक्षी अभयारण्य कहाँ स्थित है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए गुजरात में। प्रश्न संख्या चौवालीस है, निम्नलिखित नगरों में कौन सा कर्क रेखा के निकटतम है? ऑप्शन से A Delhi, option B Kolkata, option C Jodhpur और ऑप्शन डी नागपुर। तो प्रश्न संख्या जो चौवालीस है, निम्नलिखित नगरों में कौन सा कर्क रेखा के निकटतम है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी कोलकाता।
प्रश्न संख्या पैंतालीस है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में सड़कों की कुल लंबाई कितनी थी? ऑप्शन से ए दो दशमलव चार दो लाख किलोमीटर, ऑप्शन बी एक दशमलव चार छः लाख किलोमीटर, ऑप्शन सी तीन दशमलव आठ आठ लाख किलोमीटर और ऑप्शन डी पाँच दशमलव सात आठ लाख किलोमीटर। तो प्रश्न संख्या जो पैंतालीस है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा एक दशमलव चार छः लाख किलोमीटर। प्रश्न संख्या छियालीस है, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? सर्वोत्तम कोयले का प्रकार कौन सा है? ऑप्शन है anthracite, option B peat, option C lignite और ऑप्शन डी बिटुमिनस। तो प्रश्न संख्या छियालीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, सर्वोत्तम कोयले का प्रकार एंथ्रासाइट है। प्रश्न संख्या छः सैंतालीस है, मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है? ऑप्शन से ए कोयले के निर्यात हेतु, ऑप्शन बी तेल शोधक कारखाना हेतु, ऑप्शन सी खनिज तेल हेतु और ऑप्शन डी परमाणु शक्ति हेतु। तो प्रश्न संख्या जो सैंतालीस है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, खनिज तेल हेतु प्रसिद्ध है मुंबई हाई। प्रश्न संख्या अड़तालीस है, प्रश्न है कि भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना कहाँ स्थित है? ऑप्शन है ए मथुरा में, ऑप्शन बी बरौनी में, ऑप्शन सी डिगबोई में और ऑप्शन डी गुवाहाटी में। तो प्रश्न संख्या अड़तालीस का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, डिगबोई में भारत का प्रथम तेल शोधक कारखाना स्थित है। तो option C is right answer. प्रश्न संख्या उनचास है कि प्राकृतिक गैस किस खनिज के साथ पाया जाता है? ऑप्शन से A uranium, option B petroleum, option C चूना पत्थर, ऑप्शन डी कोयला। तो प्रश्न संख्या जो उनचास है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, पेट्रोलियम के साथ प्राकृतिक गैस पाया जाता है। प्रश्न संख्या पचास है, भारत के प्रधानमंत्री कार्यालय का निर्माण कार्यालय, ऑप्शन है ए का निर्माण संविधान के द्वारा किया गया है, ऑप्शन बी एक अतिरिक्त संवैधानिक उपज है, ऑप्शन सी की निर्मित संसदीय कानून बनाकर हुई है और ऑप्शन डी उपयुक्त सभी का संयोजन है।
तो प्रश्न संख्या जो पचास है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा कि निर्मित संसदीय कानून बनाकर हुई है। प्रश्न संख्या इक्यावन है कि भारत की संविधान निर्मात्री सभा में संवैधानिक सलाहकार कौन थे? ऑप्शन से A M C Setalvad, option B K M Munshi, option C Jawaharlal Nehru और option D B N Rao. तो प्रश्न संख्या जो इक्यावन है, इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा option D B N Rao Bharat के संविधान निर्मात्री सभा में संवैधानिक सलाहकार थे। प्रश्न संख्या बावन है, पंचायती राज की सबसे छोटी अंग है। पंचायती राज का सबसे छोटी अंग है। ऑप्शन से ए जिला परिषद, ऑप्शन बी पंचायत समिति, ऑप्शन सी ग्राम पंचायत और ऑप्शन डी ग्राम। तो प्रश्न संख्या जो बावन है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी ग्राम पंचायत, पंचायत राज का सबसे छोटी अंग है। प्रश्न संख्या तिरपन है, संविधान में संघ की राजभाषा के रूप में हिंदी को कब मान्यता मिली? ऑप्शन से ए उन्नीस सौ पैंतालीस में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचास में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पचास में और ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन में। तो प्रश्न संख्या जो तिरपन है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचास में। वो चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान में हिंदी को राजभाषा के रूप में मान्यता मिली। प्रश्न संख्या चौवन है, रेलवे को किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? रेलवे को किस सूची के अंतर्गत रखा गया है? ऑप्शन ए संघ सूची, ऑप्शन बी है समवर्ती सूची, ऑप्शन सी है राज्य सूची और ऑप्शन डी विशिष्ट सूची। तो प्रश्न संख्या जो चौवन है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, रेलवे को संघ सूची के अंतर्गत रखा गया है। Option A is right answer. प्रश्न संख्या पचपन है, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य अपना इस्तीफा किसे सौंपते हैं? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी संघ लोक सेवा के अध्यक्ष, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री को और ऑप्शन डी सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को।
तो प्रश्न संख्या पचपन का जो सही जवाब हो जाएगा, संघ लोक सेवा आयोग के सदस्य अपना इस्तीफा राष्ट्रपति को सौंपते हैं। प्रश्न संख्या छप्पन है, किस संविधान के संशोधन बिल के द्वारा वोट देने का आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई? ऑप्शन से ए अड़तालीसवां संशोधन, ऑप्शन बी संतावनवा संशोधन, ऑप्शन सी इकसठवां संशोधन और ऑप्शन डी तिरसठवां संशोधन। तो प्रश्न संख्या जो छप्पन है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, इकसठवां संशोधन के द्वारा वोट देने की जो न्यूनतम आयु 21 वर्ष जो पहले थी उसको घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आगामी जितने भी एग्जाम है उसके लिए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी इकसठवां संविधान संशोधन द्वारा। प्रश्न संख्या संतावन है, राज्यपाल विधान परिषद के कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? ऑप्शन से ए एक तिहाई एक बटा तीन, ऑप्शन बी एक बटा दो, ऑप्शन सी एक बटा छः और ऑप्शन डी एक बटा बारह। तो प्रश्न संख्या जो संतावन है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, एक बटा छः सदस्यों को राज्यपाल विधान परिषद के सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो option C is right answer. प्रश्न संख्या अंठावन है कि संसद के किसी सदन के सदस्य को उसकी सदस्यता से वंचित किया जा सकता है यदि ऑप्शन से ए उसे उस पार्टी से निष्कासित कर दिया जाता है जिस पार्टी के टिकट के चुनाव पर वह चुना गया है। ऑप्शन बी वह जिस पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था यदि वह पार्टी किसी दूसरी राजनीतिक पार्टी में मिल जाती है। ऑप्शन सी मनोनयन के छः महीने के भीतर वह किसी राजनीतिक दल में शामिल नहीं हो जाता है। और ऑप्शन डी वह स्वेच्छा से उस पार्टी की सदस्यता त्याग देता है जिस पार्टी के टिकट पर वह चुना गया। तो प्रश्न संख्या अंठावन का जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, वह स्वेच्छा से उस पार्टी की सदस्यता त्याग देता है जिस पार्टी के टिकट पर वह चुना गया था।
प्रश्न संख्या उनसठ है, भारत के राष्ट्रपति की चुनावी प्रक्रिया या शक्तियों में संशोधन के लिए आवश्यक है। ऑप्शन से ए, संसद द्वारा इस आशय का विधेयक दो तिहाई बहुमत से पारित हो। ऑप्शन बी, जब कोई व्यक्ति इस पद पर हो तब इस आशय का संशोधन पारित नहीं किया जाता। ऑप्शन सी, संसद द्वारा इसका आशय का विधेयक आवश्यक बहुमत से पारित होने के बाद इसकी पुष्टि कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडल द्वारा की जानी चाहिए। और ऑप्शन डी, राज्यसभा के दो तिहाई बहुमत जरूरी। तो प्रश्न संख्या जो उनसठ है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, संसद द्वारा इस आशय का विधेयक आवश्यक रूप से आवश्यक बहुमत से पारित होने के बाद उसकी पुष्टि कम से कम आधे राज्यों के विधानमंडल द्वारा की जानी चाहिए, तब भारत के राष्ट्रपति चुनावी प्रक्रिया या शक्तियों में संशोधन कर सकते हैं। तो option C is right answer. प्रश्न संख्या साठ है, निम्नलिखित किस विषय पर राज्यसभा को लोकसभा के समान सह अधिकार प्राप्त हैं? ऑप्शन ए बजट पेश करने की शक्ति, ऑप्शन बी है वित्त विधेयक पारित करने की शक्ति, ऑप्शन सी है सरकार के विरुद्ध अविश्वास पारित करने की शक्ति और ऑप्शन डी है संविधान में संशोधन की शक्ति। तो प्रश्न संख्या जो साठ है इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो होगा ऑप्शन डी, संविधान में संशोधन की शक्ति। प्रश्न संख्या इकसठ है, मतपत्रों का प्रयोग प्रथम बार कहाँ हुआ था? ऑप्शन से ए यूनान में, ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया में, ऑप्शन सी इंग्लैंड में और ऑप्शन डी संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो प्रश्न संख्या इकसठ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया में मतपत्रों का प्रयोग पहली बार हुआ था। प्रश्न संख्या बासठ है, पहली बार भारतीय संविधान का संशोधन कब हुआ था? ऑप्शन से उन्नीस सौ इक्यावन में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरपन में और ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचपन में। तो प्रश्न संख्या जो बासठ है इसका जो सही जवाब हो जाएगा, पहली बार भारतीय संविधान का संशोधन कब हुआ था, तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए उन्नीस सौ इक्यावन में, जबकि भारतीय संविधान जो लागू हुआ था वो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था। प्रश्न संख्या तिरसठ है, राज्य में मनी बिल प्रस्तुत किया जा सकता है। ऑप्शन से ए दोनों <clears throat> में से किसी सदन में, ऑप्शन बी दोनों सदनों में एक साथ, ऑप्शन सी केवल विधानसभा में, और ऑप्शन डी केवल उच्च सदन में। तो जो प्रश्न संख्या तिरसठ है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, केवल विधानसभा में। प्रश्न संख्या चौंसठ है, राष्ट्रपति द्वारा कौन सा कार्य नहीं किया जा सकता है? राष्ट्रपति द्वारा कौन सा कार्य नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन से ए संसद का अवसान करना, ऑप्शन बी प्रार्थना कर संयुक्त अधिवेशन बुलाना, ऑप्शन सी राज्यसभा को भंग करना, और ऑप्शन डी संसद के सम्मुख बजट प्रस्ताव करवाना। तो प्रश्न संख्या जो चौंसठ है, राष्ट्रपति द्वारा कौन सा कार्य नहीं किया जा सकता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, राज्यसभा को भंग करना। मतलब राज्यसभा को राष्ट्रपति भंग नहीं कर सकते हैं। प्रश्न संख्या पैंसठ है, निम्नलिखित में किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है? ऑप्शन से ए समतल दर्पण द्वारा, ऑप्शन बी अवतल दर्पण द्वारा, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण द्वारा, और ऑप्शन डी इनमें से सभी तीनों द्वारा। तो प्रश्न संख्या पैंसठ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, अवतल दर्पण द्वारा ही वास्तविक प्रतिबिंब मिल सकता है। प्रश्न संख्या छाछठ है, निम्नलिखित में किस दर्पण द्वारा किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब प्राप्त किया जा सकता है? ऑप्शन से ए केवल समतल दर्पण द्वारा, ऑप्शन बी केवल अवतल दर्पण द्वारा, ऑप्शन सी केवल उत्तल दर्पण द्वारा, और ऑप्शन डी तीनों प्रकार के दर्पणों द्वारा। तो प्रश्न संख्या जो छाछठ है इसका जो सही जवाब होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी केवल उत्तल दर्पण द्वारा। प्रश्न संख्या सड़सठ है कि जब प्रकाश की किरण दो माध्यमों को अलग करने वाली सतह पर लंबवत पड़ती है तो वह ऑप्शन से ए अभिलंब से दूर मुड़ जाती है, ऑप्शन बी बिना मुड़े सीधे निकल जाती है, ऑप्शन सी अभिलंब की ओर मुड़ जाती है, और ऑप्शन डी सात रंगों में टूट जाती है।
तो प्रश्न संख्या सड़सठ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, बिना मुड़े सीधे निकलती है। प्रश्न संख्या अड़सठ है, पानी से भरी बाल्टी की गहराई कम प्रतीत होने का कारण है। ऑप्शन ए प्रकाश का परावर्तन होता है, ऑप्शन बी प्रकाश का अपवर्तन होता है, ऑप्शन सी प्रकाश का वर्ण विक्षेपण होता है और ऑप्शन डी इनमें से कोई भी नहीं होता। प्रश्न संख्या अड़सठ का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रकाश का अपवर्तन होता है पानी से भरी हुई बाल्टी का कम गहराई प्रतीत होना। प्रश्न संख्या उनहत्तर है, समान दृष्टि वाले युवा के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी होती है। ऑप्शन से ए पच्चीस मीटर, ऑप्शन बी दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ऑप्शन सी पच्चीस सेंटीमीटर और ऑप्शन डी दो दशमलव पाँच मीटर। तो प्रश्न संख्या जो उनहत्तर है इसका जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी पच्चीस सेंटीमीटर स्पष्ट दूरी की न्यूनतम दूरी होती है स्पष्ट दृष्टि की। प्रश्न संख्या सत्तर है कि विद्युत धारा का ये सही मात्रक है, विद्युत धारा का ये सही मात्रक है। ऑप्शन से ampere, option B volt, option C ohm और ऑप्शन डी जूल। तो प्रश्न संख्या सत्तर का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, विद्युत धारा का सही मात्रक होता है एम्पियर। प्रश्न संख्या इकहत्तर है, प्रतिरोध का सही मात्रक है, प्रतिरोध का ये सही मात्रक है। ऑप्शन से ampere, option B ohm, option C erg और ऑप्शन डी वाट। तो प्रश्न संख्या इकहत्तर जो है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी ओम, प्रतिरोध का सही मात्रक ओम होता है। प्रश्न संख्या बहत्तर है, फ्लेमिंग के वाम हस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा का संकेत करता है? ऑप्शन से ए धारा का, ऑप्शन बी चुंबकीय क्षेत्र का, ऑप्शन सी बल का और ऑप्शन डी इनमें से किसी का नहीं। तो प्रश्न संख्या बहत्तर, फ्लेमिंग के वामहस्त नियम में अंगूठा किसकी दिशा सं, दिशा का संकेत करता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी चुंबकीय क्षेत्र का। <clears throat> प्रश्न संख्या तिहत्तर है, कोयला तथा पेट्रोलियम है। ऑप्शन से ए नाभिकीय ईंधन, ऑप्शन बी जीवाश्म ईंधन, ऑप्शन सी नवीकरणीय ईंधन और ऑप्शन डी बायोगैस ईंधन।
तो प्रश्न संख्या तिहत्तर है, कोयला तथा पेट्रोलियम है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी जीवाश्म ईंधन है। प्रश्न संख्या चौहत्तर है, क्योटो प्रोटोकॉल किस गैस के उत्सर्जन के स्तर में कमी लाने के उद्देश्य से या लक्ष्य से बनाया गया था? ऑप्शन है A ozone, option B carbon dioxide, option C nitrogen dioxide और ऑप्शन डी सल्फर डाइऑक्साइड। तो प्रश्न संख्या चौहत्तर, Kyoto protocol carbon dioxide gas के उत्सर्जन में कमी लाने के लक्ष्य से बनाया गया था। Option B is right answer, carbon dioxide. प्रश्न संख्या पचहत्तर है, निम्न में कौन सी धातु वेल्डिंग में प्रयुक्त होती है? ऑप्शन से A acetylene, option B ethane, option C butane और ऑप्शन डी सल्फर। तो प्रश्न संख्या जो पचहत्तर है, निम्नलिखित में कौन सी गैस धातु को वेल्डिंग में प्रयुक्त होती है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए एसिटिलीन, जिसका रासायनिक सूत्र होता है सी टू एच टू। प्रश्न संख्या छिहत्तर है कि निम्नलिखित में किसके जल अपघटन से मीथेन बनता है? ऑप्शन से ए कैल्शियम कार्बाइड के, ऑप्शन बी एल्युमिनियम कार्बाइड के, ऑप्शन सी कोबाल्ट क्लोराइड के और ऑप्शन डी फॉर्मल्डिहाइड के। तो प्रश्न संख्या जो छिहत्तर है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी एल्युमिनियम कार्बाइड के जल अपघटन से मीथेन गैस बनता है। प्रश्न संख्या सतहत्तर है, कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके देता है। ऑप्शन से A methane, option B ethane, option C ethene और ऑप्शन डी एथाइन। तो प्रश्न संख्या सतहत्तर का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, एथाइन देता है। प्रश्न संख्या अठहत्तर है, प्रश्न है कि निम्नलिखित में किस विधि द्वारा लोहे की कड़ाही को जंग लगने से बचाया जा सकता है? ऑप्शन से ए ग्रीस के लेपन करके, ऑप्शन बी रंगाई करके, ऑप्शन सी जस्ता की परत चढ़ाकर और ऑप्शन डी इनमें से सभी के द्वारा।
तो प्रश्न संख्या अठहत्तर का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, जस्ता की परत चढ़ाकर लोहे की कढ़ाई को जंग लगने से बचाया जा सकता है। प्रश्न संख्या उनासी है, खाद्य पदार्थ वाले कनस्टर पर टीन का लेप चढ़ाया जाता है, जस्ता का लेप नहीं, क्योंकि ऑप्शन ए है जस्ता टीन से अधिक महंगा होता है, ऑप्शन बी जस्ता का द्रवणांक टीन से अधिक होता है, ऑप्शन सी जस्ता टीन से अधिक अभिक्रियाशील है और ऑप्शन डी जस्ता टीन से कम अभिक्रियाशील है। तो जो प्रश्न संख्या उनासी है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, जस्ता टीन से अधिक अभिक्रियाशील होता है, इसी कारण खाद्य पदार्थ वाले कनस्टर पर टीन का लेप चढ़ाया जाता है, जस्ता का नहीं। प्रश्न संख्या अस्सी है, निम्नलिखित में कौन अवकारक गुण प्रदर्शित करता है? ऑप्शन से ए सल्फ्यूरिक अम्ल, option B oxygen, option C hydrogen sulphide और ऑप्शन डी नाइट्रिक अम्ल। तो प्रश्न संख्या अस्सी का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, एच टू एस अवकारक गुण प्रदर्शित करता है हाइड्रोजन सल्फाइड। प्रश्न संख्या इक्यासी है, फेरस सल्फेट का सूत्र लिखिए। फेरस सल्फेट का सूत्र लिखिए। ऑप्शन से A F E S O four into five H two O, option B F E S O two into seven H two O, option C F E S O four into seven H two O और option D F E S O two into H two O. तो प्रश्न संख्या इक्यासी का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, F E S O four into seven H two O ferrous sulphate का रासायनिक सूत्र होता है। प्रश्न संख्या बयासी है, चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र लिखिए। ऑप्शन से A C A O, option B C A two C O three, option B C A C O four और option D C A C O three. तो प्रश्न संख्या जो बयासी है इसका सही जवाब हो जाएगा option D C A C O three. चूना पत्थर का रासायनिक सूत्र होता है, जबकि इसका रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट होता है। प्रश्न संख्या तिरासी है, नई आर्थिक नीति एनईपी का जन्मदाता था। ऑप्शन से Lenin, option B Zedong, option C Stalin और ऑप्शन डी कार्ल मार्क्स। तो प्रश्न संख्या तिरासी का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए लेनिन, नई आर्थिक नीति का जन्मदाता था।
प्रश्न संख्या चौरासी है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। ऑप्शन ए कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, option B chlorophyll, option C सूर्य का प्रकाश और ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। तो प्रश्न संख्या चौरासी का जो सही जवाब हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा, उपर्युक्त सभी स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है कार्बन डाइऑक्साइड, जल, क्लोरोफिल और सूर्य का प्रकाश। प्रश्न संख्या पचासी है, पौधों में खाद्य पदार्थों का रूपांतरण किस रूप में होता है? ऑप्शन ए glucose, option B sucrose, option C starch और ऑप्शन डी प्रोटीन। तो प्रश्न संख्या पचासी का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, पौधों में खाद्य पदार्थों का रूपांतरण सुक्रोज के रूप में होता है। प्रश्न संख्या छियासी है, हाइड्रा में नहीं पाया जाता है। ऑप्शन से ए मस्तिष्क, ऑप्शन बी तंत्रिका, ऑप्शन सी मुख और ऑप्शन डी स्पर्शक। तो प्रश्न संख्या जो छियासी है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, हाइड्रा में मस्तिष्क नहीं पाया जाता है। प्रश्न संख्या सतासी है, यूरोपीय सभ्यता का पालना किस देश को कहा जाता है? यूरोपीय सभ्यता का पालना किस देश को कहा जाता है? ऑप्शंस हो जाएगा A Italy, option B Rome, option C Spain और ऑप्शन डी यूनान। तो प्रश्न संख्या जो सतासी है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी यूनान को यूरोपीय सभ्यता का पालना कहा जाता है। प्रश्न संख्या अठासी है, हंगरी की भाषा क्या थी? हंगरी की भाषा क्या थी? ऑप्शन से इतावली, ऑप्शन बी मैग्यार, ऑप्शन सी पोलिश और ऑप्शन डी फ्रेंच। हंगरी की जो राजधानी थी वो बुडापेस्ट थी और हंगरी की जो भाषा थी वो थी ऑप्शन बी मैग्यार। प्रश्न संख्या नवासी है, भारत का शेक्सपियर के नाम से लोकप्रिय है। मतलब भारत के शेक्सपियर के नाम से कौन प्रसिद्ध है? ऑप्शन से Kalidas, option B Tulsidas, option C Surdas और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
तो प्रश्न संख्या जो नवासी है, भारत के शेक्सपियर के नाम से कौन लोकप्रिय है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए कालिदास। प्रश्न संख्या पचा नब्बे है, ninety. Choose the correct spelling from the option given below. Option से ए कंटिन्यू, ऑप्शन बी है कंटिन्यू, ऑप्शन सी कंटिन्यू और ऑप्शन डी कंटिन्यू। तो the right answer is option A continue, C O N T I N U E. Question number ninety one, इक्यानवे है, they argued a long time. Option से A at, option B upon, option C over और ऑप्शन डी फॉर। तो the right answer is option D for, they argued for a long time. Question number ninety two, pick out the correct word. Option A hygiene, option B giraffe, option C ninety और option D passport. So the right answer is option A hygiene is correct word. <clears throat> Question number 93, choose the right sentence. Options are he ordered for a drink, option B he ordered a drink, option C he ordered for a drink और option D none of these. So the right answer is option B, he ordered a drink is correct sentence. Question number 94, choose the correct spelling from the option given below. Options A order, option B document, option C clear और option D passbook. So option A order is correct answer. Question number पंचानवे है कि एक 200 मीटर लंबी ट्रेन समान दिशा में 5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से दौड़ते हुए एक व्यक्ति को 15 सेकंड में पार किया। ट्रेन की गति है। ऑप्शन ए तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन बी बावन किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा और ऑप्शन डी तिरालीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो प्रश्न संख्या पंचानवे, एक ट्रेन जिसकी लंबाई 200 मीटर है समान दिशा में 5 किलोमीटर रफ्तार प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ते हुए व्यक्ति को 15 सेकंड में पार करती है, तो ट्रेन की जो गति है वो ऑप्शन ए तिरपन किलोमीटर प्रति घंटे है।
प्रश्न संख्या छियानवे है, 96, कि यदि एक आयत की लंबाई और चौड़ाई में क्रमशः आठ प्रतिशत और बारह प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो उस आयत के क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत वृद्धि होगी? ऑप्शन से ए आठ प्रतिशत की, ऑप्शन बी उन्नीस प्रतिशत की, ऑप्शन सी बीस प्रतिशत की और ऑप्शन डी बीस दशमलव नौ छः प्रतिशत की। तो प्रश्न संख्या छियानवे का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा बीस दशमलव नौ छः प्रतिशत की। प्रश्न संख्या संतानवे है, राजू ने आठ प्रतिशत के वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर पाँच हज़ार का निवेश किया। तीन साल बाद उसे <clears throat> एक हज़ार छः सौ पचपन ज़्यादा मिले। आर का मान ज्ञात करें। ऑप्शन से ए तीस, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी बीस और ऑप्शन डी चालीस। तो प्रश्न संख्या जो संतानवे है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा दस। प्रश्न संख्या अंठानवे है, प्रश्न है कि पचास हज़ार की धनराशि पर बारह प्रतिशत वार्षिक दर से छः माह के लिए चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि ब्याज प्रति तिमाही देय हो? ऑप्शन से ए तीन हज़ार पैंतालीस, ऑप्शन बी पाँच हज़ार पैंतालीस, ऑप्शन सी दो हज़ार पैंतालीस और ऑप्शन डी चार हज़ार पैंतालीस। तो प्रश्न संख्या जो अंठानवे है इसका जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा तीन हज़ार पैंतालीस इज करेक्ट आंसर. प्रश्न संख्या निन्यानवे है, इस वीडियो का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि किस फल का बीज चोल खाया जाता है? किस फल का बीज चोल खाया जाता है? ऑप्शन से है जायफल का, ऑप्शन बी लीची का, ऑप्शन सी शरीफा का और ऑप्शन डी इनमें सभी का। तो प्रश्न संख्या जो निन्यानवे है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें सभी का बीज चोल खाया जाता है। प्रश्न संख्या सौ है, इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है कि निम्न में कौन विद्युत धनात्मक अधातु है? ऑप्शन से A hydrogen, option B nitrogen, option C oxygen और ऑप्शन डी कार्बन।
तो प्रश्न संख्या जो सौ है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए हाइड्रोजन विद्युत धनात्मक अधातु है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था Bihar Police जो 2023 में जीडी की परीक्षा होने वाली है उसके लिए Practice Set 1, मतलब ये हमारे चैनल द्वारा पहला सेट है। इसमें हम लोग 100 क्वेश्चन और उसके आंसर जाने जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें विज्ञान, सामान्य अध्ययन, हिंदी, अंग्रेजी और मैथ के क्वेश्चन भी शामिल थे। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, खासकर वे विद्यार्थी जो Bihar Police <clears throat> की परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट वीडियो है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for listening and watching.